Good morning students, square root start करते हैं। square roots में हमें लास्ट की दो डिजिट छोड़ देनी है 69, और इसके बाद जो भी हमारी दो डिजिट बचती है 39, हमें देखना है किस किस स्क्वायर्स के बीच में 39 आता है। तो ये आप देख सकते हैं कि 6 और 7 के स्क्वायर्स के बीच में आएगा 39, 36 और 49 के बीच में लाई करेगा 39। तो ऑलवेज हमें स्मॉलर डिजिट लेनी है, तो 6 और 7 में से छोटे वाला 6 है, तो पहली डिजिट तो आ गई 6, ये तो हमारा फिक्स हो गया। अब इसके बाद वाली डिजिट कौन सी आएगी, इसके लिए हमें एक चीज़ और सीखनी पड़ेगी। हम हर डिजिट के मिड का स्क्वायर लेके चलेंगे। फॉर एग्जांपल 65 का स्क्वायर ऑलवेज 5 जब भी होगा तो 25 ही आएगा, और 6 को आप नेक्स्ट से मल्टीप्लाई कर दो, 6 7 जो 42, 4 2 2 5, सेम ही है। 5 का जब भी 5 होगा ऑलवेज 25, और 7 को जब 8 से करेंगे देन 7 8 जो 56, 5 का 25 आएगा, 8 को 9 से करेंगे अगले डिजिट से तो 72। क्लियर। अब आपने ऑलवेज बीच की डिजिट फाइंड आउट करके देखना है उसका स्क्वायर, तो 65 का 4225 है, तो 4225 से छोटा है 3969, तो इसका मतलब क्लियर है कि 65 से छोटा रूट आएगा। अब 65 से छोटा क्या आ सकता है, 64, 63, 62, 61। अब आपने यूनिट प्लेस में देखना है 9, तो मैं किसको दो बार मल्टीप्लाई करूं तो 9 आई, 3 3 से 9, that is the answer is 63। Clear, fine. देखो 7396, 7396 में आप देख सकते हैं कि दो डिजिट छोड़नी है, 73 किस किस के बीच में लाई कर रहा है, 64 एंड 81, मतलब 8 आएगा, स्मॉलर वाला 8 है, तो पहला तो हमारा फिक्स हो गया। अब मैंने कहा कि अब सीधा 85 पे हम जाते हैं, हमें ये देखना है 85 से बड़ा आना है या छोटा आना है। अगर छोटा आएगा तो 4 4 या 16 84 होगा, अगर बड़ा आएगा तो 6 6 या 36 86 आंसर आएगा, क्योंकि हर एक स्क्वायर रूट में ना दो ही डिजिट ऐसी होंगी कि जिसके यूनिट प्लेस में आपकी ये डिजिट आ रही होगी, 6 आ रहा है, 9 या कोई भी डिजिट आ रहा है, तो दो ही डिजिट मिलेंगी बस आपको, या 5 से छोटी या 5 से बड़ी। तो अब आपने देखा 85 का होता है 7225 से बड़ा है, तो 85 से बड़ा क्या होगा जिसके पीछे 6 आ रहा है, 86, 6 6 या 36, फाइन। चलो अगर क्लियर नहीं हुए तो एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन और करके देख लेते हैं। देखो डबल सेवन डबल फोर, ये तो आपको क्लियर हो गया कि जो डबल सेवन है किस किस के बीच में लाई कर रहा है, जल्दी से अपने आप सॉल्व करके देखेंगे, एक बार ट्राई करेंगे। हाँ, 8 और 9, दैट इज 8 तो हमारा फिक्स हो गया। अब मैंने कहा सीधा 85 पे आप चले जाएं, तो 85 का स्क्वायर हम कैसे निकालेंगे, 8 को 9 से करेंगे, 8 9 जा 72 और 5 का 25। अब 7 2 2 5 से बड़ा है ना, और लास्ट में 4 आ रहा है, तो 4 किस में आएगा, 8 8 जा 64, तो 88 आंसर हो जाएगा, है ना। यूनिट प्लेस हमने देखना है, जैसे 8 8 जा 64 में यूनिट प्लेस 4 है और ये भी 4 है। देखो Eighty nine double four double four किस किस के बीच में लाई कर रहा है हमारा? डबल फोर हमारा आ रहा है thirty six and forty nine means छोटे वाला कौन सा है? सिक्स है तो सिक्स ले लेंगे। अब या तो थ्री थ्री जा नाइन में सिक्सटी थ्री आएगा या सेवन सेवन या फोर्टी नाइन में नाइन आएगा, सिक्सटी सेवन दोनों में से एक आंसर होगा ना। अब आप सीधा सिक्सटी फाइव पे आ जाओ। सिक्सटी फाइव का मैंने क्या बताया आपको, फाइव का ऑलवेज ट्वेंटी फाइव और सिक्स सेवन या फोर्टी टू। अब ये बताओ फोर टू टू फाइव से बड़ा है ना, तो सिक्सटी फाइव से बड़ा क्या है? सिक्सटी सेवन है, आ गया आंसर, राइट। ऐसे ही देखो दो डिजिट छोड़नी है हमें। वन थ्री फोर हमारा किस किस के बीच में लाई कर रहा है? One three four, one twenty one and one forty four means eleven, तो इलेवन तो हमारा फिक्स हो गया। अब अब या तो फोर फोर या सिक्सटीन होगा हमारा, या हमारा होगा आपका सिक्स सिक्स या थर्टी सिक्स। अब हम क्या करेंगे, वन वन फाइव, तो eleven into twelve one three two और ये आ गया हमारा ट्वेंटी फाइव। तो one three to to five से बड़ी डिजिट है ना, तो बड़ी डिजिट है तो बड़ा स्क्वायर आएगा वन वन सिक्स फाइव। देखो six two four one, sixty two का हमने देखा आपका सिक्सटी टू है फोर्टी नाइन और सिक्सटी फोर के बीच में आएगा ना, तो स्मॉलर वाला क्या होगा, सेवन हो जाएगा, तो हमने ले लिया सेवन। अब या तो सेवेंटी वन होगा या नाइन नाइन जे एट्टी वन होगा, तो सेवेंटी फाइव का five six two five, seven eight जे fifty six, five six two five से बड़ा है तो इसका मतलब सेवेंटी नाइन आंसर आएगा, that is answer is seventy nine. तो ये हमने square roots के, अगले वीडियो में हम क्यूब रूट करेंगे और स्क्वायर्स भी हम जल्दी निकालने सीखेंगे। फाइन, तो आज के लिए इतना ही करते हैं।